Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज के वीडियो में हम एक swingtrade stocks के बारे में बात करेंगे। आप सबके काफ़ी सारे फ्रेंड्स के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक रहेगा, तो उस वीडियो में हम बात करेंगे। इस वीडियो में हमें उस स्टॉक में अभी बने रहना चाहिए कि लॉस बुक करके निकल जाना चाहिए, या तो फिर अगर फ्रेश एंट्री लेना है तो कौन सा लेवल पे फ्रेश एंट्री लेके चल सकते हैं और उसका टारगेट क्या रख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और टाइम फ्रेम क्या रहेगा, सारे वीडियो में उस स्टॉक का डिटेल्स में बात करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको एक बार ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। फ्रेंड्स, काफ़ी सारा फ्रेंड्स है हमारा चैनल पे जुड़े हुए हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं। इन्वेस्टमेंट करने के बाद में अभी स्मॉल कैप स्टॉक्स में थोड़ा सा, जैसे थोड़ा सा मार्केट में थोड़ा सा अगर निफ्टी में थोड़ा सा डाउन ट्रेंड स्टार्ट होता है, कहीं पे 1% का अगर करेक्शन आ गया, 2% का करेक्शन आ गया, तो स्मॉल कैप स्टॉक्स में भारी गिरावट होती है। ठीक है ना, ये तो होता ही है। लेकिन जहाँ पे गेन का परसेंटेज आपको 50% का गेन लेना है, जहाँ पे आपको 60% का गेन लेना है, वहाँ पे अगर आपको 5% 10% का निगेटिव का रिटर्न आ जाता है, उस टाइम पे आपको पेशेंस के साथ में होल्ड करके बैठना है। फ्रेंड्स, आप अगर हर दिन अगर पोर्टफोलियो को चेक करके आप अगर परेशान होंगे तो फिर आप स्टॉक मार्केट से गेन नहीं ले सकते हैं। ठीक है, मैं आपको ऑनेस्टली एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ, तो आप बिल्कुल पेशेंस के साथ में बैठे रहिए। अगर कोई भी स्टॉक में पोजीशन बना के बैठे हुए हैं, अगर मैं आपको बताया हूँ ये स्टॉक में पोटेंशियल है, ये स्टॉक में हमें इतना परसेंटेज का गेन मिल सकता है, मैं खुद वो स्टॉक में एंट्री किया हूँ। ऐसा नहीं कि मैंने एंट्री नहीं किया, आपको ओनली बोल दिया हूँ आप एंट्री करेंगे और आपको फंसा के मुझे कोई फ़ायदा मिलने वाला है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, मैं जहाँ पे खुद एंट्री करता हूँ उस टाइम पे मैं आपको बताता हूँ, जहाँ पे मैं खुद प्रॉफिट बुकिंग करता हूँ उस दिन मैं आपको वीडियो में भी बता देता हूँ कौन सा स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग भी किया हूँ। ठीक है, अगर देखेंगे तो जस्ट डायल के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। जस्ट डायल में उस दिन मैंने खुद पोजीशन बनाया था, मॉर्निंग में पोजीशन बनाने के बाद में स्टॉक में भी 3-4% का वहाँ पे नेगेटिव रिटर्न मिला है। तो एक दिन में मुझे भी कुछ लॉस हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं कि मैं स्टॉक को उसी दिन सेल कर दिया, ऐसा नहीं, एग्जिस्ट नहीं किया हूँ। मैं जहाँ पे बाई करके चला हूँ, मेरा टारगेट वहाँ पे 50% का है, तो अभी इमीडिएटली मुझे क्यों मतलब वो स्टॉक को एग्जिस्ट करना है, मतलब सेल कर देना है। मैंने लिया हूँ तो जहाँ पे 50% गेन के लिए मुझे वहाँ पे होल्ड करना है। ऐसा नहीं है कि स्टॉक आज खरीद लिया आज आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। आपने बाय करके चले हैं ना तो होल्ड कीजिए, आप होल्ड कीजिए, 6 मंथ्स होल्ड कीजिए, 8 मंथ्स होल्ड कीजिए, ज़रूरत पड़े तो 1 साल भी होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको 50% का गेन मिल जाएगा, प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, लेकिन डेली डेली आप परेशान मत होइए। ठीक है, स्टॉक मार्केट में गेन लेना कोई इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन आपको पेशेंस के साथ में जब बैठे रहेंगे ना, आपको टारगेट अचीव हो ही जाएगा। मैं आपको बार बार इस चीज़ का रिमाइंड इसीलिए करा रहा हूँ क्योंकि मेरे साथ में इससे शुरुआत में मैंने बहुत स्टॉक में लॉस सहा हूँ। लॉस होने के बाद में मैंने फिर रिग्रेट किया उस चीज़ का। बाद में जो स्टॉक लॉस किया वही स्टॉक में मुझे प्रॉफिट मिल सकता था अगर मैं होल्ड करके चला होता तो। अभी देखिए, मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, राजेश एक्सपोर्ट में मैंने आपको बताया तो था, वहाँ पे एक बढ़िया सा प्रॉफिट मुझे मिला है। तो आप होल्ड करके बैठेंगे तो ही प्रॉफिट मिलेगा, ऐसा नहीं है कि आपको एक हफ्ते में प्रॉफिट मिल जाएगा। स्टॉक कभी कभी ऐसा होता है आपको 2 मंथ्स 3 मंथ्स बिल्कुल कंसोलिडेशन में चलेगा रहेगा, बिल्कुल चलेगा भी नहीं, लेकिन जिस दिन चलेगा ना तो एक हफ्ते के अंदर आपको प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगा, प्रॉफिट टारगेट तक आ जाएगा। ठीक है, चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। आज जो हम स्टॉक के बारे में बात करेंगे वो Spandana sphoorty finance limited company के बारे में बात करेंगे, जो कि 2900 करोड़ का मार्केट कैप है। इसका अगर हम देखते हैं यहाँ पे बुक वैल्यू देखते हैं 422 का बुक वैल्यू है। अगर हम करंट प्राइस देखते हैं 465 के पास में। कंपनी बिल्कुल जो फाइनेंशियल कंपनी है अभी बिल्कुल बुक वैल्यू के पास में चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे प्रमोटर प्लेस देखेंगे 0 है। कंपनी का ऑल टाइम हाई अगर देखेंगे स्पंदना का तो यहाँ पे 1400 ऑल टाइम हाई है। अभी जब करंट प्राइस हम देख रहे हैं यहाँ पे 465 है। तो ये स्टॉक के हिसाब से अगर हम देखते हैं यहाँ से 3 गुना होने का प्रोबेबिलिटी भी है। और कंपनी जो सेक्टर में काम करती है ये एक फाइनेंशियल कंपनी है जो कि माइक्रो फाइनेंस स्मॉल सेक्टर में लोन प्रोवाइडिंग करती है semi urban and rural area में। इस हिसाब से अगर हम इसका प्रॉफिट भी देखते हैं, छोटा सा कंपनी है, अगर इसका हम प्रॉफिट देखते हैं जून का क्वार्टर में सेल्स देखिए जो कि 413 करोड़ का सेल्स हुआ है। पिछला जून में अगर हम देखते हैं 319 करोड़ का सेल्स हुआ है। अगर इसी हिसाब से हम प्रॉफिट देखते हैं नेट प्रॉफिट यहाँ पे 55 करोड़ का लास्ट जून में 55 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। अभी अगर इसमें देखते हैं जून में 48 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। तो यहाँ पे सितंबर का क्वार्टरली रिजल्ट नहीं आया, रिजल्ट एक बार आने दीजिए, उसके बाद में हम इस स्टॉक में डिटेल्सली एक बार बात करेंगे। अगर हम देखते हैं कंपनी में देखिए सेल्स हमेशा तो बढ़ते जा रहा है, सेल्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सेल्स हमेशा हर एक क्वार्टर में अगर हम देखेंगे सेल्स में ग्रोथ आते जा रहा है। यहाँ पे तो मेहनत कर रहे हैं ना तो तभी तो सेल्स बढ़ रहा है, तो सेल्स तो बढ़िया से इंप्रूवमेंट हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं, प्रॉफिट एक कंसोलिडेशन जोन में चल रहा है, मतलब प्रॉफिट इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे 2020 को 337 करोड़ का था, यहाँ पे एमपीए वगैरह भी ज़्यादा चल रहा है ना क्योंकि कोरोना चल रहा है, इसकी वजह से काफ़ी सारा स्मॉल फाइनेंस बिजनेस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारा बिजनेस भी काफ़ी दिन से बंद पड़ा है जो कि कोरोना की वजह से। तो यहाँ पे 120 करोड़ का जो कि मार्च 2021 को जो पोस्ट किया हुआ था रिजल्ट, यहाँ पे 129 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ था। अभी अगर लास्ट 4 क्वार्टर में हम देखते हैं 122 करोड़ का प्रॉफिट है। बैलेंस शीट में अगर हम जाके देखते हैं यहाँ पे रिजर्व में बहुत बढ़िया सा इंप्रूवमेंट हो रहा है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे मार्च 2018 को 2018 को 216 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व था। इस हिसाब से मार्च 2019 को यहाँ पे 1827 करोड़ का रिजर्व है। अगर यहाँ पे मार्च 20 को अगर हम देखते हैं यहाँ पे 2544 करोड़ का रिजर्व है। अभी अगर 2021 को देखते हैं यहाँ पे 2652 करोड़ का रिजर्व है। रिजर्व में तो बहुत बढ़िया सा ग्रोथ होते जा रहा है, ठीक है। ये फाइनेंशियल सेक्टर है इसीलिए यहाँ पे हम बोरोइंग नहीं देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे लोग क्या करते हैं तो यहाँ पे डिपॉजिट वो लेते हैं, डिपॉजिट में वो आपको इंटरेस्ट प्रोवाइड करने के बाद में उनका जो मार्जिन रहता है वो उनके पास में रहता है। आपका पैसे को वो क्या करते हैं लोन में प्रोवाइड करते हैं, वहाँ पे मार्जिन उनको रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं इसी हिसाब से प्रमोटर का होल्डिंग एक बार देख लेते हैं। प्रमोटर का होल्डिंग कोई प्रॉब्लम नहीं है, कांस्टेंट है, जो कि 62.29% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है।
FII के पास में अगर देखेंगे यहाँ पे 12% का होल्डिंग है। DII के पास में अगर देखेंगे तो 4.5% का होल्डिंग है। पब्लिक के पास में देखेंगे यहाँ पे 20% का होल्डिंग है। जो पब्लिक के पास में हम देख रहे हैं 20% होल्डिंग है, एक्चुअल पब्लिक के पास में 20% होल्डिंग है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे देखिए 5.98% का ब्रिलियंट ग्रुप के पास में है, यहाँ पे ICICI prudential life के पास में 4.74% का है। तो इसी हिसाब से यहाँ पे 10% निकल गया, यहाँ पे 2% है, तो टोटल 12% यहाँ पे निकल गया। पब्लिक के पास में ओनली 8% का होल्डिंग है। अगर हम देखते हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन का अगर कारोबार एक बार देख लेते हैं, स्टॉक में 13 रुपये का गिरावट हुआ है, जो कि 2.87% की गिरावट है। अगर इसी हिसाब से स्टॉक का ट्रेडिंग क्वांटिटी देखते हैं, यहाँ पे एक 48% का डिलीवरी उठाया गया, जो कि ट्रेडिंग क्वांटिटी था 1,66,000 का। अभी अगर डिलीवरी देखेंगे तो 80,000 शेयर स्टॉक में उठाया गया है डिलीवरी में, जो कि 48% निकल करके आता है। अभी अगर रिजल्ट का डेट देख लें तो रिजल्ट का डेट अभी पब्लिश नहीं हुआ है। रिजल्ट का डेट एक बार आने दीजिए, उसके बाद में बात करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगर हम देखते हैं यहाँ पे चार्ट पे एक बार जाते हैं, चार्ट पे एक बार जब हम देखते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए स्टार चार्ट में अगर आप देखते हैं जहाँ पे ऑल टाइम हाई चल रहा था यहाँ पे 1400 के पास में, तो उसके बाद में जब सारे उसके बाद में कोरोना आया, कोरोना के आने के बाद में जब स्टॉक ने यहाँ पे क्रैश हुआ है उसके बाद में ऑल टाइम हाई तक गया ही नहीं, जो कि कंसोलिडेशन में जोन में चल रहा है और बुक वैल्यू के पास में स्टॉक आ चुका है। तो अगर मैं बुक वैल्यू के बाद आपको बताना जरूर चाहूँगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे करंट मार्केट प्राइस अगर देखते हैं यहाँ पे 465 का है। अगर यहाँ पे बुक वैल्यू देखते हैं 422। अगर आप देखेंगे एक बड़ा सा कंपनी ले लेते हैं जो फाइनेंस बिजनेस में है, तो बाजाज फाइनेंस का ले लीजिए। अगर आप बाजाज फाइनेंस का देखेंगे स्टॉक कितना चीप में मिल रहा है वो एक बार देख लीजिए। अगर बाजाज फाइनेंस का हम देखेंगे यहाँ पे बुक वैल्यू है 446 का, लेकिन करंट मार्केट प्राइस देख लीजिए जो कि 7400 है, मतलब 11-12 टाइम्स मोर है। ठीक है ना। तो इस हिसाब से अगर हम एक बार देख लेते हैं HDFC का, नहीं तो मुथूट फाइनेंस का एक बार देख लेते हैं। मुथूट फाइनेंस का देख लीजिए, यहाँ पे बुक वैल्यू 400 का है, लेकिन करंट प्राइस चल रहा है 1600 पे, मतलब 4 टाइम्स मोर है। तो इस हिसाब से अगर ये स्टॉक में हम देखेंगे हमें करंट जो वैल्यूएशन है, वैल्यूएशन बहुत चीप है, बहुत सस्ते पे मिल रहा है। ठीक है ना। तो इसी हिसाब से अगर हम देखते हैं ये स्टॉक में, मैंने कुछ दिन पहले आपको बताया भी था कि ये स्टॉक में आप पोजीशन बना के चल सकते हैं इस लेवल पे। अगर आप बना के उसी लेवल पे बैठे हुए हैं तो आप बिल्कुल होल्ड करके चलिए, आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि कोई स्टॉक को हमने बाय किए हैं, स्टॉक में अगर थोड़ा सा गिरावट आ जाता है उस टाइम पे हम परेशान होंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, यहाँ पे देखिए जो रेड कलर का जो लाइन है ये 100 डे का मूविंग एवरेज है। ठीक है, यहाँ पे देखिए 100 डे का मूविंग एवरेज है, सिंपल मूविंग एवरेज है। और ये जो ब्लैक कलर का लाइन है ये 200 डे मूविंग एवरेज है। तो फ्रेंड्स अगर आपको पता नहीं है कि मूविंग एवरेज क्या होता है, RSI कैसे हम सेट करते हैं, आप बिल्कुल यहाँ पे काम कर सकते हैं। मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देता हूँ, वहाँ से ज़रूर देख सकते हैं। नहीं तो आप यहाँ पे प्लेलिस्ट का सेक्शन पे आ जाइए। प्लेलिस्ट सेक्शन पे आने के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बिगनर वीडियो है, वहाँ से अगर आप देखेंगे तो आपको बिल्कुल पता चल जाएगा कि कैसे हम RSI set करते हैं, कैसे हम मूविंग एवरेज सेट करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको बढ़िया सा जानकारी मिल सकता है, वहाँ से आप बढ़िया से सीख सकते हैं। यहाँ पे प्लेलिस्ट में आएंगे, प्लेलिस्ट में आने के बाद में यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू ट्यूटोरियल पे आप ओपन कीजिए, नहीं तो आप ये बिगनर सेक्शन ओपन कर लीजिए। यहाँ से बहुत अच्छा जानकारी आपको मिल जाएगा कैसे आपको सेटिंग करना है ट्रेडिंग व्यू में, कैसे आपको ZERODHA में सेटिंग करना है, GTT कैसे लगाना है, बाय ऑर्डर कैसे प्लेस करना है, GTT में सेल ऑर्डर कैसे प्लेस करना है। आप वीडियो देख के बढ़िया से सीख सकते हैं, ठीक है ना, जो कि अच्छा से आपको नॉलेज मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अभी RSI देख लीजिए। यहाँ पर अगर स्टॉक देखते हैं, स्टॉक बिल्कुल अभी बियरिश मोड पे चल रहा है, लेकिन अगर स्टॉक का हम देखते हैं सपोर्ट एक बार देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक बार ये जो सपोर्ट है ना, ये सपोर्ट को ऑलरेडी तोड़ चुका है स्टॉक का। अगर हम बात करें सपोर्ट की जोन की बात है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सपोर्ट था, वो सपोर्ट को ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है। देखिए जो कि 514 का लेवल है, सपोर्ट है, ये सपोर्ट को बिल्कुल ब्रेक कर चुका है। अभी नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ पे आता है, जहाँ पे नेक्स्ट सपोर्ट की हम बात करते हैं, यहाँ पे एक नेक्स्ट सपोर्ट निकल करके आता है जो कि 418 का लेवल है। फ्रेंड्स ये लेवल तक जरूर जा सकता है, ठीक है। अगर आपको इसमें पोजीशन बनाना है, जब ये लेवल के ऊपर जरूर आप नज़र रखिए, जो कि 418 का लेवल है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि 5-10 रुपये का चक्कर में नहीं रहना है। अगर आपको बाय करना है इस लेवल पे 5-10 रुपये के चक्कर में नहीं रहना है। 420 से लेके 430 का लेवल पे बिल्कुल आप बाय करके चलिए, आपको एक ट्रेमेंडियस रिटर्न मिल सकता है। क्यों मैं बोल रहा हूँ उसका पीछे का रीजन है फ्रेंड। आप देखेंगे ना RSI देखिए, स्टॉक का RSI देखिए क्या बुरा हाल है, देख रहे हैं ना, यहाँ पे बिलो 24 आ चुका है RSI, below 30 आ चुका है, 24 का RSI पे अवेलेबल है स्टॉक, ठीक है। पूरा बियरिश मोड में है, जो कि हमें एक बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी के तरह ये स्टॉक को देखना चाहिए। और वैल्यूएशन बहुत सस्ते पे मिल रहा है। जहाँ पे हम बात करते हैं वहाँ पे बाजाज फाइनेंस इतना टॉप पे चल रहा है, बाजाज फिनसर्व इतना टॉप में चल रहा है, वो सब स्टॉक में इससे बढ़िया है। ये स्टॉक में पोजीशन बनाइए जो कि रिस्क फ्री रिटर्न आपको मिल सकता है, टेंशन बिल्कुल नहीं। अगर आप देखिए, मैं क्या बताना चाह रहा हूँ आपको, सर समझ लीजिए, फिर आपको बहुत आसान रहेगा। स्टॉक मार्केट आए हम पोजिशनल ट्रेडिंग करेंगे, swingtrading करेंगे, अच्छा सा गेन लेंगे, सिंपल मेथड है, ठीक है। अगर हम ये लेवल तक अगर हम ये स्टॉक को लेके चलते हैं जो कि 803 का लेवल है, ठीक है। अभी जो जिस हिसाब से मैंने आपको बताया कि पोजीशन बनाने के लिए अगर 420 से लेके पोजीशन बनाते हैं, फिर भी छोड़ दीजिए, आप अभी करंट मार्केट प्राइस से देख लीजिए। अभी अगर करंट मार्केट प्राइस अभी जो चल रहा है 455 है, अगर 455 में पोजीशन बनाते हैं तो अगर आप यहाँ तक होल्ड करके चलते हैं, जो कि आपका लेवल है 803 का लेवल, अगर आप 800 लेवल तक अगर इस स्टॉक को लेके चलते हैं, आपको एक 77% का फ्रेंड्स गेन मिल सकता है, ठीक है। कि कितना दिन लगेगा, मुझे ऐसा लगता है एक साल में एक गेन जरूर मिल सकता है। ऐसा भी हो सकता है उससे पहले मिल जाए, लेकिन हमें पता नहीं है कि कितना दिन में मिलेगा। देखिए जब ऑपरेटर घुसेगा ना तो वहाँ पे आपको टाइम भी नहीं मिलेगा, एंट्री करने के लिए बिल्कुल टाइम नहीं मिलेगा। देखिए यहाँ पे जब ऑपरेटर ने एंट्री किया ना तो 2 दिन में स्टॉक का प्राइस 20% ऑफ ले लिया। उसके बाद में कुछ दिन तक कंसोलिडेशन रहा, लेकिन सब लोग ने क्या सोचा होगा स्टॉक यहाँ पे फिर बटम बनाएगा, लेकिन बटम नहीं बनाया ना, फिर से यहाँ पे 2 दिन में पूरा टॉप लगा दिया, ठीक है ना। ये रेजिस्टेंस लेवल तक आ गया, फिर से प्रॉफिट बुकिंग किया, फिर से नीचे आ रहा है। तो अभी आपको बिल्कुल आपको इसमें पोजीशन बना के चलना है। एक 77% गेन बिल्कुल आप ले सकते हैं, जो कि इजीली मिल सकता है आपको। हो सकता है ये स्टॉक 6 मंथ्स में दे दे, हो सकता है एक साल भी लग जाए, हो सकता है 2 इयर्स भी लग जाए, लेकिन ऐसा कोई गारंटी नहीं होता है। मुझे लगता है ये स्टॉक में आपको एक साल के अंदर अंदर 77% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। लेकिन कोई भी स्टॉक आप बाय कर रहे हैं ना, लॉस में सेल मत कीजिए, ठीक है। आप आए हैं स्टॉक मार्केट प्रॉफिट गेन लेने के लिए, कोई लॉस करने के लिए नहीं आए हैं, ठीक है। बढ़िया सा कंपनी में एंट्री कीजिए, वैल्यूएशन पे आप एंट्री लीजिए, तो आप बढ़िया सा गेन लीजिए, फिर आउट होइए, ठीक है, सेल कीजिए। तो मेरा आपको यही बताना था। तो आप अगर इस स्टॉक में एंट्री लेना है, खुद का एनालिसिस करके ज़रूर आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके एंट्री ले सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको पोर्टफोलियो कैसे बनाना है आपको इतना जानकारी नहीं है, आप हमारा लिंक से, नीचे दिया हुआ लिंक से अकाउंट ओपन करके बिल्कुल मेल कर सकते हैं, जो कि कैसा पोर्टफोलियो बनाना है मैं आपको ज़रूर हेल्प करूंगा, जो कि अच्छा सा पोर्टफोलियो बना के देने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको फिर भी अगर आपको इस वीडियो में कुछ डाउट है तो पोर्टफोलियो रिव्यू देख के आप देख सकते हैं कैसे पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन करके रखना है, अच्छा सा पोर्टफोलियो कैसे बनाना है। ये पोर्टफोलियो रिव्यू वाला वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। स्टॉक को अगर लेना है तो इसी करंट मार्केट प्राइस पे लेके चल सकते हैं, जो कि यहाँ से लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर भी आपको इंतजार करना है तो 420 से लेके 430 तक इंतजार कीजिए, वो प्राइस पे आपको मिल जाएगा। तो आपको जो टारगेट रखना है 800 का टारगेट तक आप ट्रैक करके चलिए, जो कि आपको 70 to 80% का प्रॉफिट मिल सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। इसका जो टाइम फ्रेम रहेगा आपको 6 मंथ्स लग सकता है, ऐसा भी हो सकता है 6 मंथ से पहले हो जाए, ऐसा भी हो सकता है 6 मंथ्स के बाद में प्रॉफिट बुकिंग हो, ठीक है। लेकिन कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाते हैं लॉस में बिल्कुल सेल नहीं करना है, जब तक प्रॉफिट नहीं आए तब तक इंतजार करना है। फ्रेंड्स ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।